बागेश्वर धाम के धीरेंद्र शास्त्री ने कराई सैकड़ों कन्याओं की शादी। विदाई के वक्त धीरेंद्र शास्त्री से लिपट कर रोई कई कन्याएं। मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश ने भी की कार्यक्रम में शिरकत। नवविवाहित जोड़ों को दिया आशीर्वाद। विवाहित जोड़ों को दिया गया जीवन में उपयोग होने वाली कई वस्तुओं का उपहार। अभी हाल ही में बागेश्वर धाम के प्रमुख धीरेंद्र शास्त्री ने एक सौ छप्पन कन्याओं का विवाह कराया, जो बात सोशल मीडिया समेत अखबारों के लिए सुर्खियां बनी रही। लोग धीरेंद्र शास्त्री की तारीफ करते थक नहीं रहे हैं। इस शादी समारोह के दौरान विवाहित जोड़ों को जीवन में उपयोग होने वाली कई महत्वपूर्ण सामग्रियां भी दी गई। आज हम आपको इसी बारे में पूरी खबर बताने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आप भी बागेश्वर धाम की जय जयकार करने लगेंगे। इस विवाह समारोह के दौरान कुछ ऐसे दृश्य कैमरे में कैद किए गए जिसने सभी को भाव विभोर कर दिया। दरअसल धीरेंद्र शास्त्री ने जिन कन्याओं का विवाह किया वो विदाई की बेला में dhirendrakrishnashastri से लिपट लिपट कर रोने लगी। बड़े भाई की तरह शास्त्री ने भी दुल्हन बनी कन्याओं को आशीर्वाद प्रदान किया। इस दौरान मंच पर मौजूद अतिथियों ने वर वधु को अच्छे जीवन का आशीर्वाद दिया। विदित है कि बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर pandit dhirendrakrishnashastri की ओर से इस वर्ष पंचम विवाह महोत्सव कराया गया। इस वर्ष सभी जोड़ों को एक सौ सत्तावन प्रकार की घरेलू सामग्री भेंट स्वरूप दी गई। इसमें मोटरसाइकिल से लेकर धार्मिक ग्रंथों को भी शामिल किया गया। इस दौरान धीरेंद्र शास्त्री ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि इस साल यानी 2024 के विवाह महोत्सव को पूरा आयोजन मंदिर में चढ़ने वाली चढ़ोतरी से संपन्न हुआ है। इसी के साथ धीरेंद्र शास्त्री ने आगे बताया कि अगले वर्ष यानी 2025 में मोटरसाइकिल देने की बजाय जोड़ों की संख्या बढ़ाई जाएगी, क्योंकि जितना खर्च सामग्री में आता है उतने में कई निर्धन कन्याओं का विवाह संपन्न हो सकता है। इसलिए अगले वर्ष दो सौ इक्यावन निर्धन कन्याओं का विवाह कराया जाएगा। तो वहीं इस विवाह समारोह के दौरान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव भी शामिल हुए और उन्होंने भी जोड़ों को आशीर्वाद प्रदान किया। तो वहीं आयोजन में अतिथि के रूप में पहुंचे सीएम मोहन यादव ने आयोजन की सराहना करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश सरकार भी शादियों के आयोजन करती है। सरकार की तरफ से आयोजित कार्यक्रमों में बगैर मुहूर्त के विवाह होते हैं और अगर बागेश्वर महाराज सरकार के साथ विवाह आयोजन करना चाहें तो सरकार मदद के लिए सदैव तत्पर है। इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि कन्यादान सबसे बड़ा दान है। बागेश्वर धाम में आगामी शुभ मुहूर्त में बड़ी संख्या में निर्धन और जरूरतमंद परिवार की बेटियों के विवाह संपन्न करवाए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि क्षेत्र के सभी धार्मिक स्थलों का विकास किया जाएगा और पुरातन समय के खजुराहो के प्रत्येक मंदिर में पूजन का प्रबंधन सुनिश्चित किया जाएगा। हम केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिख रहे हैं कि खजुराहो के सारे मंदिरों में पूजा करा सके तो अच्छा रहेगा। पुरातत्व की दृष्टि से पूजा रोकी गई थी, लेकिन इसका रास्ता निकालना राज्य सरकार की मंशा है। इसके साथ ही जनभावनाओं का आग्रह है और बागेश्वर महाराज ने भी आग्रह किया है। फिलहाल आपको हमारी ये खबर कैसी लगी, इसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं, वो बात आप हमारे साथ लिखकर साझा कर सकते हैं। फिलहाल ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में भी बागेश्वर धाम की तरफ से गरीब लड़कियों का विवाह कराया जाएगा। बीते कई समय से विवाह में दिया जाने वाला दान खास सुर्खियों में रहा है, जिसकी फोटो भी सोशल मीडिया पर जोरों से वायरल हुई है। विदित है कि बागेश्वर धाम में लोग देश विदेश से दान भेजते हैं और इसी दान के द्वारा इस तरह के सामूहिक विवाह संपन्न किए जाते हैं। बागेश्वर धाम लोगों का पर्चा बनाने के मामले में भी विश्व प्रसिद्ध है। ऐसी मान्यता है यहाँ आने वाले लोगों का हर दुख बजरंगबली बाबा हर लेते हैं। Bureau report, PDN news.